एपिसोड की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है कि कोई मज़े से खा रहा होता है और ये और कोई नहीं, हमारा सोमुन होता है। आगे हमें दिखाया जाता है कुछ लोग उसे देख के उसके तरफ बढ़ रहे होते हैं और इससे सोमुन को कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा होता है और वो खाते हुए अपने मन में सोच रहा होता है कि इन पिछले दो सालों में मैंने तीन की एक्यूमुलेशन टेक्निक और कुछ बेसिक की को गैदर किया है अपने डेंटियन में। हालांकि इसकी एफिशिएंसी ज़्यादा नहीं है, पर फिर भी मैंने एक चावल के दाने जितना की तो अपने डेंटियन में इकट्ठा कर ली है। आगे फिर सोमुन कहता है कि जब तक मैं किंग ऑफ फिस्ट के की एक्यूमुलेशन तकनीक को सीख नहीं लेता, तब तक मैं अपने बॉडी ट्रेनिंग और फाउंडेशन पर मुझे ध्यान देने की बहुत ज़रूरत है। आगे कोई चिल्ला के कहता है कि ओए बच्चे। ये बात सुनकर भी सोमुन शांत रहता है और अपने खाने को कंटिन्यू करके खा रहा होता है। आगे कुछ बंदे उसके चारों तरफ, मतलब उसके टेबल के चारों तरफ घेरे खड़े होते हैं और कहते हैं कि क्या तुम्हें किसी भूखे भूत ने पोजेस कर लिया है और ऐसा कुछ। ये सब वो सोमुन को कह रहे होते हैं, फिर भी सोमुन उनके बातों पर ध्यान ना देके बस खा ही जा खा ही जा रहा होता है। उन लोगों में से एक आदमी चिल्ला के सोमुन से कहता है, अबे साले खाना बंद कर और मेरे पीछे आ। फिर सोमुन साफ साफ मना कर देता है और कहता है, मुझे नहीं जाना। ये बात सुनकर वो आदमी गुस्से से क्या बोल के उसे कहता है कि मैं यहाँ का हेड सर्वेंट हूँ और तू मुझे फॉलो कर जब तक कि मैं तुझसे अच्छे से बात कर रहा हूँ। फिर सोमुन कहता है, चलो फिर ठीक है, खाने के बाद बात करते हैं। ये बात सुनकर वो आदमी बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और अपने मन में कहता है, ये बास्टर्ड। और वो अपनी उंगली सोमुन के खाने में डालते हुए कहता है कि लेडी यन ही और स्टीवर्ड की वजह से तुम ऐसा नाटक कर पा रहे हो ना। ये कह के वो उंगली को अपने चाटने लगता है जो सोमुन के खाने में डुबाया होता है और वो कहता है कि अगर तुम मुश्किल में नहीं पड़ना चाहते तो मेरे पीछे आओ। सोमुन उन लोगों की तरफ देखते हुए अपने मन में सोचता है कि पहले तो ये लोग स्टीवर्ड और यंग लेडी चो यन ही से मेरा कनेक्शन को देखते हुए मुझसे डील करने के बारे में सोच भी नहीं सकते थे, पर अब ये लोग मुझे अपने नीचे दबाना चाहते हैं। लेकिन पिछले दो सालों से मैंने एक मामूली नौकर की पोजीशन से बचने में असमर्थ था, इसीलिए ये लोग सोच रहे होंगे कि मैं कुछ भी नहीं हूँ, पर इन लोगों का मुझसे जलना ये स्वाभाविक है।
मैं बहुत ज़्यादा पे करता हूँ, इसलिए मुझे एक सेपरेट कमरा मिला हुआ है, इसलिए मुझसे जलना तो तय है। फिर सोमुन अपने टेबल से खड़ा होता है और वो कहता है, चलो फिर ठीक है। फिर हमें एक जगह का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर सोमुन और वो लोग एक जगह पर होते हैं और वो लोग कह रहे होते हैं, इतनी दूरी ठीक रहेगी, इनफ रहेगी। फिर सोमुन कहता है, तो बताओ क्या चाहते हो तुम। फिर सोमुन के बात को सुनकर वो लोग एक दूसरे को देखने लगते हैं और मुस्कुराने लगते हैं। लगता है वो कोई शैतानी प्लान कर रहे होते हैं। और तभी उनमें से एक आदमी सोमुन की ओर बढ़ते हुए कहता है कि मुझे तुम्हें कुछ मैनर्स सिखाना चाहिए था, लेकिन मैंने तुम पर ज़्यादा ध्यान दे नहीं पाया। ये कहते हुए उसके पास चला जाता है और उसे कहता है कि तुम हमारे अंडर आ जाओ। और ये कह ही रहा होता है कि उसके पेट में एक जोरदार मुक्का पड़ता है और ये सोमुन ने मारा होता है। और सोमुन अपने दूसरे हाथ से उसके मुंह के नीचे भी एक अटैक करता है, जिस वजह से वो आदमी दूर जाकर गिरता है और, और वो बेहोश हो जाता है। इसे देखकर बाकी सब लोग सदमे में होते हैं और अपने मन में सोचते हैं कि आखिर अभी ये हुआ क्या। तब सोमुन कहता है कि तुम लोगों ने मुझे मेरे खाने के सुनहरे समय में डिस्टर्ब किया है, तो मुझे उम्मीद है कि तुम लोग मुझे बहुत ज़्यादा एंटरटेन करोगे। ये कह के वो हंसने लगता है। इस बात को सुनकर बाकी सारे लोग कहने लगते हैं कि क्या हुआ, अभी ये क्या हुआ। फिर सोमुन को दिखाया जाता है जो आगे बढ़ के वही बेहोश हुआ आदमी के सर के ऊपर अपना पैर रख के कहता है कि जबकि तुम लोगों ने मेरे खाने के सुनहरे समय में मुझे डिस्टर्ब किया है, तो मुझे उम्मीद है कि तुम लोग मुझे बहुत ज़्यादा ही एंटरटेन करोगे। ये सब कह के सोमुन अपने मन में सोचने लगता है कि भले ही मैंने बहुत कॉन्फिडेंस से ये कहा हो, लेकिन इतने सारे एडल्ट लोगों के साथ आमने सामने लड़ने में बहुत खतरा है, क्योंकि मैं अभी एक बच्चे के शरीर में हूँ और मेरे पास उतना की नहीं है, बस थोड़ी सी ही की है और ये बहुत सारे हैं और मैं अकेला। आगे फिर वो सोचते हुए कहता है कि तो फिर ठीक है, मैं इस सबसे एक एक करके निपटूंगा और एक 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 की तरफ दौड़ के आगे बढ़ने लगता है और उसे अपनी किसी तकनीक से मारते हुए कहता है कि ये दूसरा है, और ये कह के उसे भी नॉकआउट कर देता है। और वो तीसरे आदमी की तरफ बढ़ने लगता है। ये देखकर वो तीसरा आदमी उसे पकड़ने की कोशिश करता है, पर सोमुन उसके पकड़ से बच जाता है और बड़ी तेज़ी से उसके पीछे चला जाता है। वो आदमी जब उसे पकड़ नहीं पाता तो वो जब पीछे पलटता है तो वो देखता है कि सोमुन अपने घोस्ट स्टेप की मदद से बहुत तेज़ी से पीछे से उसके ऊपर चढ़ के उसे बहुत तेज़ी से मारने लगता है और इसी के साथ वो तीसरा नॉकआउट हो जाता है। और इसी के साथ वो चौथे आदमी की तरफ बढ़ने लगता है, पर वो चौथा आदमी उसे एक पंच देने की कोशिश करता है, लेकिन सोमुन नीचे झुककर उसे डॉज कर लेता है और उसके पीछे चला जाता है। फिर सोमुन कहता है कि इसी के साथ ये चार नंबर है और बड़ी तेज़ी से वो उसके तरफ बढ़ने लगता है, उस चौथे आदमी की तरफ। पर कोई उसे चिल्ला के कहता है कि अरे बेवकूफ़ पीछे देख। पर जब तक वो पीछे मुड़ता तब तक बहुत देर हो चुकी होती है और सोमुन उस पर अटैक कर चुका होता है और इसी के साथ वो नॉकआउट हो चुका होता है।
ये सब देखकर बाकी सारे लोग कह रहे होते हैं कि क्या ये बस एक बच्चा ही है ना।
फिर एक आदमी को दिखाया जाता है जो इधर उधर देख रहा होता है और वो कहता है एक बार पकड़ में आओ, बस एक बार। और ये देखकर उनका जो हेड होता है, जो हेड सर्वेंट, वो उसे मारते हुए कहता है तुम सब लोग क्या कर रहे हो, वो सब एक बच्चा ही है। फिर हमें आगे सोमुन को दिखाया जाता है जो कि उन सबको नॉकआउट करके वहाँ खड़ा रहा, खड़ा होकर सोच रहा होता है कि अभी बस कुछ लोग बचे हुए हैं जिनमें से बस एक ही है मार्शल आर्ट्स जिसने सीखा हुआ है। फिर वो लोग सोमुन की ओर बढ़ने लगते हैं। ये सब देखकर सोमुन अपने मन में सोचता है कि मेरे पास बस अब थोड़ी सी ही की बची हुई है और इसीलिए मेरा गोल होना चाहिए उन सब का लीडर। और इसके बाद सोमुन उन सब की तरफ देखते हुए कहता है कि क्या तुम ऐसे ही छुपना जारी रखोगे हेड सर्वेंट? ये बात सुनकर वो हेड सर्वेंट कहता है कि तुम बास्टर्ड, अब तुम खुद को और शो अप नहीं कर पाओगे। ये कह के वो बड़ी तेज़ी से सोमुन की तरफ बढ़ने लगता है और सोमुन के पास जाकर उसके मुंह पर एक पंच लगाने की कोशिश करता है, पर सोमुन उसकी पंच को इजीली डॉज कर लेता है। फिर भी उसके नोज पर एक चोट लग जाती है क्योंकि वो पूरी तरह से डॉज नहीं कर पा रहा था। फिर सोमुन अपने मन में सोचते हुए कहता है कि बस उसने मेरे नाक पर थोड़ा सा टच किया और मेरे नाक से ब्लड निकल रहा है। सोमुन सोमुन अपने मन में सोचते हुए कहता है कि अगर मैं किसी को डायरेक्टली इस तरह से हिट करूं तो ये बहुत ही खतरनाक होगा। वो लोग सोमुन की नाक से खून आता देखकर बहुत खुश हो रहे होते हैं। और इसी के साथ ये एपिसोड होता है ख़त्म।